नमस्कार दोस्तों, जय माता दी, जय माता लक्ष्मी। सबसे पहले मैं अपने सभी दर्शकों को दिवाली और धनतेरस की ढेर सारे बधाइयाँ देता हूँ तथा साथ ही साथ मैं उनके लिए हमेशा माता लक्ष्मी से प्रार्थना करता हूँ कि जो भी दर्शक मेरे वीडियो को पूरा पूरा देखते हैं तथा उसे लाइक करते हैं, हे माता रानी आप उनके जीवन में कभी भी किसी प्रकार की कोई कमी मत आना, उनके जीवन में खूब पैसों की बरसात कराना, धन धान खूब बरसो। तो वैसे आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही सुंदर सा विषय पर बात करने वाला हूं और बहुत ही चमत्कारी उपाय है। वैसे धनतेरस का जो दिन होता है वह यदि देखा जाए तो धन और तेरस दो शब्दों से मिलकर के बना है, अर्थात कोई भी धन खरीदते हैं इस दिन तो उसमें तेरह गुना वृद्धि होती है। ऐसा मान्यता के अनुसार है कि धनतेरस के दिन कुछ ना कुछ तो खरीदा ही जाता है। कुछ लोग बर्तन खरीदते हैं, कुछ लोग झाड़ू खरीदते हैं, कुछ लोग जो है सोने चांदी खरीदते हैं, कुछ लोग चांदी के सिक्के खरीदते हैं, कुछ लोग गाड़ी खरीदते हैं, कुछ लोग इलेक्ट्रिक सामान खरीदते हैं। तो अलग अलग लोग अलग अलग प्रकार के सामान खरीदते हैं, लेकिन सब डिपेंड करता है कि उनकी कैपेसिटी कितने में है, उनकी क्षमता कितनी है, अपने सामर्थ्य के अनुसार वे लोग अपने सामान खरीदते हैं। लेकिन यदि देखा जाए सबसे शुभ यदि माना जाता है तो कहा जाता है कि धनतेरस के दिन यदि आप सोने चांदी खरीदते हैं तो बड़ा ही शुभ होता है। और सोने चांदी कोई महंगी सामान, कोई भी ज्वेलरी, कोई भी चीज़ खरीद सकता है, लेकिन क्या जो लोग गरीब हैं जिनके पास सामर्थ्य नहीं है वे लोग क्या सोने चांदी खरीदे, कर्ज लेकर खरीदे? नहीं नहीं, ऐसी कोई नहीं कृपा है। आप जो माता रानी को यदि प्रसन्न करना चाहते हैं, माता लक्ष्मी को खुश करना चाहते हैं, तो बस आपके पास पैसे नहीं है कोई बात नहीं, आपके पास सामर्थ्यवान नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, आप जो धनतेरस करें कुछ ना कुछ तो खरीदना है, आप एक चम्मच ही खरीद लीजिए, हाँ, इससे भी तो काम चल सकता है, कोई जरूरी नहीं। बस आपके दिल में कैसी उनके प्रति श्रद्धा भाव, इन चीज़ों का ध्यान रखना बड़ा ही जरूरी होता है। लेकिन आज के इस वीडियो में मैं जो आपको उपाय बताना चाह रहा हूँ, धनतेरस के दिन आपको धनिया खरीद लेना, दो रुपये का पाँच रुपये का धनिया आपके जीवन को बदल सकता है। धनिया बहुत ही शुभ होता है, क्योंकि हमारी दादी नानी जब भी हम लोग कहीं जाते थे कोई भी शुभ कार्य करने तो हमारी दादी मेरी माँ अक्सर जो है धनिया दे दिया करती थी कि मुख में डाल लो बेटा चले जाओ। जब हम इंटरव्यू देने जाते या कोई एग्जाम देने जाते तो मुख में धनिया डाल करके अधिकतर दिया करती थी, ताकि जो यात्रा का जो मंगलमय हो जाए, वह कार्य जो सफल हो जाए, ऐसा होता है। तो धनिया जो है यदि धनतेरस के दिन खरीद करके यदि आप घर पर लाते हैं तो ये भी बहुत ही शुभ होता है। आप पाँच रुपये का खरीदे, दस रुपये का खरीदे, एक पाव खरीदते हैं या एक किलो भी खरीद सकते हैं, वो तो आपकी क्षमता के अनुसार है। लेकिन यदि आप धनिया खरीद करके लाते हैं, साथ ही साथ इस धनिया के कुछ चमत्कारी उपाय कर लेते हैं तो माता लक्ष्मी का वरदान है। जो भी व्यक्ति या जो भी भक्त माता लक्ष्मी को प्रसन्न करने के लिए यह उपाय कर लेता है तो माता लक्ष्मी का वरदान जो उनके साथ चलने लगता है, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद सदा उनके साथ में रहता है। तो आज हम लोग इस धनिया के जो चमत्कारी उपाय हैं उन उपायों को समझेंगे जो बहुत ही ज़बरदस्त है। यदि आप धनिया का इस्तेमाल करते हैं, अपने भोजन पानी में खाना बनाते हैं, हर तरीके से आप इस्तेमाल करते हैं, तो धनिया तो आपके सेहत के लिए लाभदायक होता ही होता है। लेकिन अगर आप अपने जीवन में चार चांद लगाने चाहते हैं, mata lakshmi की कृपा जो आप पाना चाहते हैं, भगवान धन्वंतरी का आशीर्वाद पाना चाहते हैं, तो अवश्य आपको धनतेरस के दिन धनिया खरीद करके ला करके और इन उपायों में से जो भी उपाय आपको अच्छा लगे उस उपाय को करिएगा। आज के इस वीडियो में मैं जो उपाय बता रहा हूँ, अलग-अलग प्रकार की समस्या के लिए अलग-अलग प्रकार के उपाय हो सकते हैं। आपको जो उपाय समझ आएगा उस प्रकार का उपाय करिएगा, अवश्य आपके साथ में भी यह उपाय कारगर होना ही होना है। तो चलिए हम लोग एक-एक उपाय को समझ लेते हैं। पहला नंबर का जो बात है, उपाय है, वह है आपके घर के नकारात्मक शक्तियों को भगाने के लिए। ठीक है, आपके घर में नकारात्मक शक्तियां यदि ज़्यादा प्रवेश कर गई हैं तो धनिया जो है आपके घर के नकारात्मक शक्तियों को हटा सकते हैं, यदि आप धनतेरस के दिन इस तरीके से उपाय कर लेते हैं तो। सबसे पहले करना क्या है, आपको धनिया थोड़ा सा खरीद के लाना, के लाना है। तो आपको एक मुट्ठी धनिया एक कटोरी में रखना है। ठीक है, एक कटोरी में एक मुट्ठी धनिया रखना है और उसमें थोड़ा सा आपको गुलाब वाला, ठीक है, गुलाब वाला इत्र यदि उसमें स्प्रे कर दीजिए, क्योंकि गुलाब का जो स्मेल होता है, महक होता है, mata lakshmi को अति प्रिय होता है। और जहां पर गुलाब का पुष्प होता है वहां पर सकारात्मक शक्तियों का संचार होता है। तो आपको गुलाब के पुष्प वाला जो इत्र क्या करना है, उसमें स्प्रे कर देना है और उस धनिया को ले करके अपने घर में, पूरे घर में क्या कर देना है, स्प्रे कर देना, मतलब छींट देना। यदि उस धनिया को आप पूरे घर में छींट देते हैं तो यकीन मानिए जहां जहां पर इत्र लगा धनिया जाएगा उस जगह से नकारात्मक शक्तियों का सफाया होना शुरू हो जाता है। क्योंकि जो नकारात्मक शक्तियां होती है, जो निगेटिव है पावर्स हैं, वह जो है उस प्रकार के स्मेल को, उस प्रकार के सुगंध को सहन नहीं कर सकते, जिसके वजह से उनको आपके घर से सफाया होना ही पड़ता है, घर छोड़ करके जाना ही पड़ता है। ठीक है, दूसरा नंबर का इस धनिया को लाना है, एक मुट्ठी आपको धनिया एक जो शीशे की कटोरी में रखना है। ठीक है, शीशे की कटोरी में आपको इत्र मार करके धनिया को रखना है। ठीक है, अच्छा इत्र लगा धनिया है क्यों? क्योंकि इत्र जो है mata lakshmi को, सभी देवियों का अति प्रिय होता है। तो यदि आप इत्र लगा धनिया आप अपने घर में लगाते हैं, प्रयोग करते हैं, तो अवश्य ही mata lakshmi की विशेष कृपा पड़ती है। लेकिन आपको इत्र लगा धनिया जो आपने बाउल में लिया है, कटोरी में लिया है, उसको अपने घर में रख देना। कहाँ पर अपने घर में रखना? अपने घर के उत्तर दिशा में। अपने घर के उत्तर दिशा में इत्र लगा धनिया एक कटोरी में रख देना है और वहां पर बैठ करके आपको mata lakshmi के बीज मंत्रों को यदि आप 108 बार पढ़ देते तो यकीन मानिए आपके घर की जो नकारात्मक शक्ति रहती है जो खत्म हो जाती है और mata lakshmi की विशेष कृपा आपके जीवन पर पड़ती है और वो धन जो, वो धनिया जो है mata lakshmi को आकर्षित करने के काम करता है और mata lakshmi को खींच करके आना ही पड़ता है, भले ही वह रूठ गई हो तो उनको आना ही पड़ता है। ठीक है, तीसरा नंबर का जो उपाय है, यदि आपके ऊपर आपके साथ में ऐसा लग रहा है कि कुछ ग्रह दोष लगा है, खास करके से बुध ग्रह की स्थिति यदि खराब है, भगवान श्री गणेश की कृपा पाना चाहते हैं तो आप जो है इस धनिया का इस तरीके से उपाय कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरीके से उपाय करने से भगवान श्री गणेश जिसे विघ्न हर्ता गणेश कहे जाते हैं, आपके जीवन में किसी प्रकार की कोई विघ्न परेशानी आने से पहले ही भगवान श्री गणेश उनको रोक देंगे और आपके जीवन में तरक्की होना ही होना है। करना क्या है आपको, हरा धनिया लेना है आपको, ठीक है। आपको ध्यान से समझिएगा, आपको हरा धनिया एक मुट्ठी लाना है, जितना आपसे हो सके उतना आपको हरा धनिया लेना है और इस हरा धनिया को लेकर के आपको गौशाला में चले जाना है। आपके घर पर गाय हो, आपके घर के बगल में गाय हो तो कोई बात नहीं, आप वहीं पर चले जाइए, नहीं हो तो गौशाला में चले जाइए। आपको गौशाला में जाकर उस हरी धनिया की पत्ती को आपको गौ माता को खिला देना, क्योंकि गौ माता में सभी देवी देवताओं का वास होता है। यदि आप गौ माता को खिलाते हैं तथा गौ माता का चरण स्पर्श कर देते हैं तो इस कार्य को देख करके भगवान श्री गणेश अति प्रसन्न होते हैं। और खास तरीके से यदि धनतेरस के दिन करते हैं तब तो भगवान श्री गणेश अवश्य ही आपके साथ में खड़े होंगे, आपकी उंगलियां पकड़ लेंगे, आपके साथ साथ चलेंगे, क्योंकि अब आपके ऊपर कोई विघ्न या परेशानी भी आने नहीं देंगे। बस आपको यदि आप नहीं चाहते धनतेरस के दिन तो आप हर बुधवार को इस काम को कर सकते हैं। यकीन मानिए भगवान श्री गणेश की कृपा लगेगी ही लगेगी। इसके साथ साथ चाहते हैं यदि हरा धनिया है तो हरा धनिया खिला दें, नहीं है तो आप जो हरा घास खिला दीजिए, बस आप प्यार से खिलाइएगा। कोशिश करिएगा कि यदि गौ माता आपके हाथों से ही खा ले तो बड़ी अच्छी बात होती है। आप किसी कटोरी में कुछ ऐसे बास्केट में रख करके नहीं खिलाना, हाथ से खिलाए तो बड़ा ही पावन होता है, पवित्र होता है। चौथा नंबर का जो धनिया का ज़बरदस्त उपाय है यह जो है ये धन वृद्धि के लिए, मतलब धन संबंधी आर्थिक समस्याएं हैं, आपके घर में पैसे नहीं आते, आपका तिजोरी खाली हो गई, इस तरीके से आपको अगर घर में समस्याएं हैं तो आप जो है आपके घर में जो तिजोरी में कभी पैसे नहीं खाली होंगे। क्या करना है आपको, धनतेरस के दिन आपको धनिया लाना है, एक मुट्ठी धनिया, ठीक है, एक लाल कपड़ा पर रख करके उस पर एक खड़ी हल्दी, दो गांठ खड़ी हल्दी रख दीजिए, दो गांठ खड़ी हल्दी और एक चांदी का सिक्का। चांदी का सिक्का नहीं है तो आप सिंपल सा एक रुपये का सिक्का रख सकते हैं। इसको लाल कपड़े पर रख करके एक पोटली बना करके और धनतेरस के दिन रख करके उसको विधिवत पूजा करना है, जैसे आप mata lakshmi की पूजा करते हैं, mata lakshmi के बीज मंत्रों को भी उच्चारण करना है। आप सुबह शाम जो एक एक माला यदि mata lakshmi के बीज मंत्रों को उच्चारित करते हैं तो बहुत ही अच्छा होता है। और इसको धनतेरस के दिन से लेकर के पूरा दिवाली दिन तक, अर्थात लगातार पाँच दिनों तक क्या करना है, इसको विधिवत पूजा करना है। अब पाँच दिन समाप्त होने के बाद इस धनिया वाला जो पोटली उसको उठा करके अपने घर के तिजोरी में रख लेना है। इस, इस तरीके से यदि आप करते हैं तो आपके तिजोरी में कभी पैसों की समस्या नहीं होगी, कभी धन की कमी नहीं होगी। जहाँ पर भी आपका धन रखते हो, गल्ला हो, भंडार हो, दुकान हो, व्यापार हो, जहाँ पर भी आप पैसा रखने का काम करते हैं उस जगह पर रख दीजिए, यकीन मानिए कभी पैसों की कमी नहीं होगी। ठीक है, पांचवा नंबर का जो उपाय है आपके लिए बहुत ही सिंपल सा सरल उपाय है। धनतेरस के दिन आप धनिया लाते हैं और धनिया कुछ उपाय करते हैं, लेकिन उपाय करने के बाद क्या होता है कि कुछ धनिया बच जाते हैं, तो उस धनिया को आप अपने खेतों में बो दीजिए। खेत नहीं है तो आप जो है गमले में बो दीजिए। यदि आप गमले में बो देते हैं, खेतों में बो देते हैं और उस धनिया को जब ये तैयार हो जाता है तो उसको सेवन करते हैं तो इसका बहुत ही ज़्यादा फल मिलता है। ये अनेक प्रकार की बीमारियों को जड़ से ख़त्म तो करेगा ही करेगा, साथ में धनतेरस के दिन बोने के वजह से इसमें जो दैवी शक्तियों का वास रहता है और आपके घर में ये जैसे जैसे बढ़ेगा वैसे वैसे तरक्की भी होना शुरू होती है, ठीक है। और इस प्रकार के धनिया को जब धनतेरस के दिन आपने बोया, कभी किसी को देना नहीं है, क्योंकि देने से क्या होता है कि आपका भाग्य भी हो सके उसके साथ चला जाता है, अच्छे दिन चले जाएंगे और आपके जीवन में फिर से दुर्भाग्य हो जाएगा। तो इसलिए आपको धनतेरस के दिन धनिया लाना है, उपाय करना, उन उपायों के बाद जो धनिया बच जाता है आपको गमले में या खेत में छींट देना, उसको बो देना। और जब वो धनिया बढ़ता है, जैसे जैसे ग्रो करेगा वैसे वैसे आपके साथ भी आपकी दिनचर्या भी अच्छी होती चली जाएगी, ठीक है। छठवां नंबर का जो आखिरी उपाय है धनिया वाला, इस उपाय को तो हर कोई कर सकता है। आपको करना क्या है कि धनिया आपको मार्केट से खरीदना है, कम से कम आपको एक पाव खरीदना है, ठीक है। एक पाव खरीदे, आधा किलो खरीदे या आपको सवा किलो खरीदे, सबसे बेस्ट तो सवा किलो होता है। आप जो सवा किलो खरीद करके आप क्या करें कि आप अपने घर पर ला करके mata lakshmi के चरणों में पहले समर्पित कर दीजिए और 24 घंटा रख करके mata lakshmi से प्रार्थना करना है, विनती करना है और अगले दिन उस धनिए को ले जा करके धनतेरस के दिन ये कि अगले दिन या दिवाली के दिन जो है आप इस धनिया को ले जा करके किसी ज़रूरतमंद इंसान को, किसी ब्राह्मण को, किसी मंदिर में ले जाकर क्या क्या करना है, दान कर देना। यदि आप ऐसा काम करते हैं, दान करने का काम करते हैं तो mata lakshmi बहुत ही प्रसन्न होती हैं और आपके द्वारा यह किया गया दान जो है, धनिया जो है आपके घर में धन लाने का काम करता है, ठीक है। तो आज की इस वीडियो में लगभग मैंने छः से सात तरीके बताए हैं और इन उपायों में से जो भी उपाय आपको अच्छा लगे उन उपायों को एक बार जरूर आजमाइएगा। यकीन मानिए इन उपायों को यदि आप करते हैं तो mata lakshmi, भगवान श्री गणेश तथा भगवान धन्वंतरी के विशेष कृपा आपके जीवन पर पड़ती है और ये उपाय कभी खाली नहीं जाता है। mata lakshmi ने खुद वरदान दिया है कि जो भी लोग अगर धनतेरस के दिन धनिया का कोई भी खास उपाय करते हैं, मैं उनके घर पर जरूर ही वास करते हैं, उनके जीवन में जरूर ही प्रवेश करते हैं। उसके बाद आपका जैसा आचरण रहेगा उस हिसाब से mata lakshmi आपके घर में रहती है, नहीं तो वरना बहुत ही लक्ष्मी जो चंचला स्वभाव की होती है आपके घर से चली जाती है। तो mata lakshmi का स्थायी रूप से वास करने के लिए आपके बहुत सारे नियमों का पालन करना पड़ता है। लेकिन अगर आपके घर से लक्ष्मी जी रूठ करके चली गई हैं तो धनतेरस के दिन वो बहुत ही जागृत अवस्था में रहती है, चैतन्य अवस्था में रहती है। और इस धनिया का जरूर उपाय करिए। धनिया के माध्यम से आप mata lakshmi को अपने घर पर अस्थायी रूप से निवास करा सकते हैं।
तो मेरे प्यारे सभी दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैंने जो कुछ भी ज्ञान की बातें बताई हैं, इस ज्ञान की बातें को आप अपने तक ही सीमित नहीं रखिए, कोशिश करिए अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करने का, ताकि आपका भला होता है उसके साथ साथ और लोगों का भी भला हो सके। यदि आप किसी दूसरे के भला के बारे में सोचेंगे तभी आपका भला हो सकता है, क्योंकि जैसी करनी वैसी भरनी वो तो होता ही होता है।